So hi everyone, hope you all are doing well, मैं हूँ आप लोगा होस्ट एन दोस पुनीत सबनानी और इस वीडियो में हम लोग comparison करने वाला है DSLR vs. Camcorder के बीच में तो मैंने अल्रेडी एक intense वीडियो 2018 में इसमें अपलोड किया था, इस topic योपर अपलोड किया था basically और वो वीडियो काफी ज्यादा viral हुआ मेरे चैनल पे, टॉप वीडियो में से एक है वो वीडियो, I guess आप लोगों ने भी शायद उस वीडियो को जरूर देखा होगा इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, वो 2018 के प्रोस्पेक्टिव से मैंने वो वीडियो बनाया था, now 2021 चल रहा है, तो 2021 में camcorders और DSLR के बीच में आपको क्या लेना चाहिए और इन दोनों के क्या अपने-पने advantages हैं तो start करेंगे बिन वगवाए, अगर आप आए हैं, first time मेरे चैनल पर हो, that would be really appreciated कि आप चैनल को कर लें, subscribe और साथ-साथ में आप मुझे follow कर लें, Instagram and Facebook पे, तो चले शुरू करते हैं, let's get started guys So wait, wait, wait guys, before we start, आप लोगों के लिए चोटी सी good news है, description में आपको मिलेंगे link मेरे basics of videography वाली series के, finally, वो series पूरी हो गई है, so description में जाकर के आप check out कर सकते हैं, पूरी intensive, पूरी master class है वो, जिसमें आप समझ पाएंगे कैसे आप अच्छे video shoot कर सकते हैं, basics से लेकर के advance सारी description में मिलेंगे link तो आप जाकर के सरूर check out कर लिजिए, so आप लोगों को सभी को याद होगा, 2018 में मैंने इसके उपर already discussion कर लिया, अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देगा, तो वीडियो जाकर check out कर सकते हैं, after 2018, last 2 साल में, companies ने भर भर के mirrorless cameras launch कर दी हैं, और उनम उसको camcorders में कुछ ऐसे advantages मिलते हैं, जो कि अभी तक एक mirrorless camera उसको beat नहीं कर पाया है, तो दोनों के अपने advantages हैं, जिनके बारे में हम लोग बात करेंगे, दोनों के अपनी usability है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, according to that, आप एक camcorder या आपको एक mirrorless camera खरीदना है, आप उ X80 है, और यह बहुत ही popular camcorder है, जो कि एक hybrid camcorder है basically, जिसमें आपको hybrid focus, slow motion, super slow motion, one in sensor, तो cinematic type के videos आप इससे आँख बन करके shoot कर सकते हो, ठीक है, और gimbal पे भी लग जाते है, तो काफी जादा, you know, अनोखा camcorder है, but major camcorders इस size के नहीं होते हैं, वो full size के ही होते हैं camcorders, तो जो इ और जो वीडियो शूट करने का style होता है, और जो वीडियो शूट करने का comfort होता है, वो बहुत ही अच्छा होता है, मैंने परस्नली नोटिस किया, आप इनसे एक एक डेड़ घंटा हाथ में लेकर के camcorder को shoot कर सकते हो, आपके हाथ में पैरों में कोई पेन नहीं होगा, उसक परस्नली बेनिफिशल या बेनिफिट लगता है camcorders का, ना तोकिंग अबाट mirrorless cameras यहां DSLR तो इनकी grip जो है वो photography perspective से बनी होती है, and then आप देख सकते हैं कि से जो हम photo shoot करते हैं, वैसे ही type का इनका grip और ergonomic होता है, तो that's why जब काफी लोग DSLR पर जाते हैं, तो उन लोगों को और you know, जो uses होते हैं, वो sometime नहीं suit करते हैं, but कुछ लोगों को यह grip भी पसंद होती है, कुछ लोगों को you know, video cameras वाली grip नहीं पसंद होती है, जो शुरू से लेके photos cameras पे काम करते हैं, उनको इस type की grip ज़्यादा पसंद होती है, depending on आप कौन सी grip को चलाना prefer करते हैं, वो depend करता ह वीडियो person to person और वीडियो शुटिंग स्टाइल के ऊपर, ठीक है, मिजरली मैंने देखा है कि mirrorless cameras या DSLRs को gimbal पे ज़्यादा prefer करते हैं, क्योंकि handheld में ज़्यादा अच्छे comfort नहीं provide कर आपाते हैं, that's why gimbal इन पे ज़्यादा use करते हैं, and camcorders को handheld ज़्यादा prefer करते हैं, क्योंक camcorder को ज़्यादा तबज्यों दी जाती है, यह ज़्यादा preference दी जाती है, now अगर मैं second point की बात करूं, that is है के output, video output functionalities, so camcorders में always आपको video outputs के option ज़्यादा मिलते हैं, it means जब आप किसी बड़े plasma पे output देना चाहते हो, या आपका camera जो की है crane पे लगने वाला है, in case of that हमेशा cam camcorders को ही prefer किया रहता है, because screen पे लगाते हैं टाइम पे आपको remote connection की ज़रूरत होती है, जो की camcorder में मिलता है, 2.5 mm jack होता है, जिससे remote connect होता है, तो वो port आपको camcorders में मिलता है, इसके साथ साथ में outputs में camcorder में आपको SDI output plus HDMI output plus video output का option मिलता है, और इसी जगे अगर मैं एक mirrorless याँ DSLR camera में बात करूँ, तो आपको ये सारे option नहीं मिलते हैं, किवल एक macro HDMI या फिर कुछ नए camera अभी इन दिनों में आपको full HDMI का output देखने को मिलता है, तो output के perspective से हमेशा broadcasters या जिल लोगों का majority of output के उपर based on है, video output के उपर based on है, वो हमेशा camcorders को ही preferred करते है, मिले लिए cameras को नहीं prefer करते, तो वो एक always advantage रहता है camcorders का, now talking about third point जो की है video resolution और camera का sensor size, so इन दिनों में जो video resolutions हैं, वो सब type के camcorders में और mirrorless camera में almost type similar आपको दिखेंगे, camcorders 4K तक shoot कर सकते हैं, वैसे ही mirrorless या DSLR cameras भी 4K तक shoot कर सकते हैं, तो resolution wise भर भर के दोनों में आपको option मिलता है, कोई एसा नहीं है कि resolution में आपको camcorder में कम मिल रहा है या mirrorless में जादा मिल रहा है, camcorders में आजकल slow motion का option भी आने लग गया है, जो पहले नहीं आता था, और that's why NX80, Z90 और ये जो palm camcorders ने ने इंटिद्यूस किये थे, क्योंकि इन में आपको slow motion का option मिल जाता है, और mirrorless cameras भी इस व slow motion और normal motion और 4K का option मिल जाता है, तो frame rate की कोई दिक्कत नहीं होती, दिक्कत होती है जाकर के sensor size की, तो camcorder में आपको 1 inch type का sensor दिखेगा, और जो की बहुत ही बड़ा sensor है camcorder के हिसाब से, maximum size का sensor आता है camcorder में, वो 1 inch होता है, और mirrorless cameras या DSLR cameras में आपको APS-C या फिर full frame sensor देखन बड़ा sensor होता है, तो obviously जब sensor बड़ा होता है, तो आपका low light performance बढ़ जाता है, और आपको जो background में shallow depth of field हो बहुत अच्छी मिलती है, that's why हम लोग cinematic look के लिए usually mirrorless cameras या DSLR जादा prefer करते हैं, but इसी हाथ में अगर में बात करूं, तो camcorders में भी background blur हो जाता है, but इतना जादा shallow depth of field ये camcorders नहीं create कर पाते हैं, because of sensor size चोटा होता है, इसके साथ साथ में lenses की भी limitation होती है, DSLR में अगर आपको अच्छा background blur create करना है, तो आपको अच्छी quality के lenses में invest करना पड़ेगा, 1.4, 1.8, 2.8, इस type के जो महंगे lenses होते हैं, उनमें आपको invest करना पड़ता है, but camcorder में on the other hand, आपको fixed lens का ही option होता है, आप interchange नहीं कर सकते हो, that's why आपको background में blur भी limited ही बनके मिलता है, इसलिए अगर budget point of view से मैं बात करूँ, तो camcorder आपका 1.8,000,00,00 रुपे में maximum focal length को cover up कर देते हैं, बट हां background blur थोड़ा कम होता है, बट अगर मैं जादा budget case आप से बात करूँ, तो आ आपको mirrorless cameras में या DSLRS में आख करके lenses को invest करना, lenses में invest करना पड़ेगा और अपनी investment को increase करना पड़ेगा, तो budget point of view से मुझे camcorders में जादा benefits दिखाए देते हैं, because of कम budget में आप बहुत कुछ shoot कर सकते हो, और यहां पर obviously अगर आपको cinematic expression चाहिए, तो उसका भी अपना एक बहु अगर आपका काम आपका budget कम है और आप lenses में ज्यादा invest नहीं कर सकते हैं, अगर आपके पास budget है and आप lenses में invest कर सकते हो, then you can go with the mirrorless cameras या DSLRS, now talking about the audio option, तो camcorders में again audio को लेकर करके advantages होते हैं, क्योंकि आपको इसमें high quality का XLR input देखने को मिलते हैं, यहां पर camcorder है, जिसमें आपक XLR microphone आप connect कर सकते हो, इस camcorder में, उसी जगे अगर मुझे एक mirrorless camera में XLR microphones connect करने हो, तो वो option मुझे यहां नहीं मिलेगा, यहां पर मुझे 3.5M jack का ही option मिलता है, तो मैं केवल 3.5M jack के microphone को ही connect कर सकता हो, तो यह again एक disadvantage तो नहीं है, anyhow आप audio तो record करी सकते हो, अगर आपको अपन input देना हो, तो वो एक limitation हो जाती है, mirrorless cameras में DSLR में आपको separate accessories पे invest करना पड़ता है, अगर आपको XLR microphones को connect करना है, यहां पर आपको built-in ही option मिलता है, आप यहां पर अपने XLR को connect करके और XLR audio को record कर सकते हो, तो वो भी एक मेर को लगता है, personally एक advantage के तोर पे मैंने इसको, you know, दे आपको built-in वीडियो को लेकर के बहुत सारे options मिल जाते हैं, जैसे कि built-in ND filter मिल गया, तो अगर आप daylight में शूट कर रहे हो, तो आपको light increase करने के जरूबत नहीं है, आप ND filter को use करके इनों light को cut कर सकते हो, इसके साथ-साथ में operability के इसमें, इसमें servo zoom in होता है, तो आप servo zoom in, जो smooth zooming हम बोलते हैं, वो आपको इसमें मिल जाती है, इसके साथ ही साथ में इसमें आप custom buttons मिलते हैं, common camcorder में आपको 6-7 custom settings मिल जाती है, buttons मिलते हैं जिन आप customize कर सकते हो, अपने according settings में, ये भी again एक advantage है camcorders का, अगर मैं इसी जगे एक DSLR की बात करूं, तो वहाँ पे आपको custom buttons भी तीन या चार custom button maximum एक DSLR पे मिलते हैं, तो operations के मामले में always because of camcorder बनाया गया video के लिए है, तो video के लेकर के सारे option यहाँ पे professionally available होते हैं, तो ये again एक advantage मुझे लगता है, इसके बाद अगर हम बात करें तो recording time limit, तो आजकल mirrorless cameras में recording line limit company ने खतम कर दिये, companies ने खतम कर दिये क्योंकि Europe का एक law था, DSLR को लेकर के, वो law हट गया और अब जो video camera, जो mirrorless cameras है, उनमें भी time limit नहीं है recording की, पहले होती थी 30 minute की, बट अब कोई time limit नहीं है, but time limit की problem आती है, जब हम लोग battery life की बात करने है, जब आपकी battery जो है, वो discharge हो जाती है, पूरी की पूरी, because आप DC पे direct connect नहीं कर सकते, mirrorless cameras को यह अभी भी limitation है, तो आप long video maximum एक यां डेड़ घंटे तक का record कर सकते हो, बट अगर मैं बात करूँ जहां पे हमें 3-4-5-5 घंटे की video शूट करनी होती है, वहाँ camcorder के अलावा आपके पास कोई option नहीं है, क्योंकि यह direct DC पे connect होते है, और आप उसके आप लोग वीडियो शूट कर सकते हो, तो यह मुझे camcorder का एक advantage लगता है, बाटरी लाइफ तो अगें दोनों की similar ही होती है, recording को लेकर के, बट यस आप DC पे से connect करके लंबी देर तक इसे record कर सकते हैं video, इसे लंबी रेसा खुडा बना सकते हैं, तो यह एक मुझे advantage लगता है, दोनों के अपनी usability है, मैंने personally notice किया है कि camcorder और एक mirrorless camera अगर आप video shoot करते हैं, तो दोनों ही usually आपके पास होने चाहिए, shoot करते हैं टाइम पे, क्योंकि दोनों के अपने advantages हैं और दोनों ही seamless बना रेते हैं workflow को जब हम लोग video shoot करते हैं, किसी भी type के event, अगर आप normal background blur से video ergonomics, you know, built-in, zoom in, zoom out, काफी अच्छी, zoom range, 4K, slow motion, ये सारी चीजें चाहिए, तैन आप एक camcorder पे भी जा सकते हैं, क्योंकि camcorder भी आपके काम को आसान बना देता है, video shoot करते टाइम पे, अगर आप cinematic expressions चाहते हैं, और आप lenses में invest कर सकते हैं, अपने budget को increase कर सकते हैं, then you can go with the DSLR और मेरे less camera, right, so that's it about in this video guys, आशा करता हूँ, आप लोगों को ये video पसंद आया होगा, ये 2021 का एक नया video है, और I hope आप लोगों को ये video पसंद आया होगा, share जरूर करिएगा आपने दोस्तों के साथ, भाई और बहनों के साथ, जो लोग नया camcorder लेना चाहते हैं, उनके साथ ताकि उनके दिमाग में भी ये चीज़ क्लियर हो, कि उनने दोनों चीज़ें करीदनी है, एक से काम नहीं होगा, तो thank you so much again for watching, अगर आप लोगों को पसंद आया है, तो subscribe कर सकते हैं मेरे चैनल को, साथ-साथ में आप मुझे follow कर सकते हैं Instagram and Facebook पे, मन में कोई भी सवाल हैं जरूर बताइए, और Instagram पे जाकर के अगर कुछ परसनल पूछना है, तो message कर दिया करो, follow भी कर लिया करो, कभी कबार कोई follow नहीं करता है Instagram पे आजकर मुझे, and thank you so much again, stay tuned and stay rock guys!